प्रदेश में भारी बारिश व भूस्खलन के कारण कई क्षेत्रों का प्रदेश से सड़क संपर्क कट गया है। इसमें मुख्य रूप से प्रदेश का पर्यटन क्षेत्र कुल्लू भी शामिल है। मंडी से कुल्लू जाने वाला कटोला मार्ग पूरी तरह बंद पड़ा है। साथ ही कुल्लू से मंडी वाया पंडोह जाने वाला रास्ता भी बंद है। दोनों ही रास्तों पर भारी संख्या में वाहन रास्ता खोलने का इंतजार कर रहे हैं। यहाँ फंसे वाहनों में स्थानीय व्यापारियों के वाहन हैं जो फलों व सब्जियों से भरे हैं। ऐसे में व्यापारियों को इनके खराब होने की चिंता सता रही है। स्थानीय व्यापारियों ने बताया कि बजौरा मार्ग पर सैकड़ों वाहनों में भरी सब्जियाँ खराब हो रही हैं। चार दिनों से उन्हें मार्ग खोलने का इंतजार है। ऐसे में उन्हें होने वाले नुकसान की भरपाई करना मुश्किल होगा। वहीं बाहरी राज्यों से आए व्यापारियों का कहना है कि यहाँ पर कई राज्यों के वाहन फंसे हुए हैं। कुछ वाहन चालक तो ऐसे भी थे जिन्होंने रास्ते न खोलने के कारण सड़ रही सब्जियों को ब्यास नदी में ही फेंकना उचित समझा।
ये लाहौल स्पीति से आया था और इसको माल को बठिंडा लेके जाना था, जबकि हमारा लाखों रुपए का माल बिल्कुल सड़ चुका है सर ये। गवर्नमेंट भी कुछ मदद नहीं कर रही। अगर एक दो दिनों में गवर्नमेंट ने ना ये रोड को शुरू किया तो ये सारा माल पानी बन जाएगा, जिससे लाखों रुपए का नुकसान हो जाएगा। सब गाड़ी चालक यहीं पर रह रहे हैं खड़े।
इस वक्त हम बहुत परेशान है। हमारा माल सर लाहौल से लाहौल स्पीति से आया हुआ है, मटर और गोभी गाड़ी में आई हुई है। तो ये रोड ख़राब होने की वजह से यहीं फंस गई है। चार दिन हो रहे हैं सर, सारा माल ख़राब पड़ा है हमारा। हाँ जी, सड़ रहा है, आपने तो देखा सारा माल सड़ गया, इसमें तो हमारे को कुछ भी नहीं बचेगा, बहुत लॉस में हम। अब अस्सी अस्सी हज़ार लाख लाख रुपए की गाड़ियाँ आ रही है सर ऊपर से। हमारे यहाँ पर ड्राइवर भाई भी ये बहुत परेशान है, चार दिन से बैठे हुए हैं और हमारा सारा माल ख़राब हो गया है। अब हम तो चाहते हैं गवर्नमेंट या प्रशासन जल्दी से जल्दी रोड को बहाल कर दे।
तकरीबन चार दिन हो चुके हैं हमें और हम लाहौल से लेके चले थे और हमें उत्तराखंड हरिद्वार देहरादून में जाना था। और हमारी भी ये पूरी मटर ख़राब हो चुकी है, पूरी गोभी ख़राब हो चुकी है और इससे हम बहुत परेशान हैं सर, बहुत काफ़ी लॉस हो चुका है। तो इसके लिए हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द कुछ रास्ते का कुछ हो, कुछ सुधार हो, कुछ ये परेशानी लोगों की कुछ कम हो। लोगों ने पता नहीं कितने लोगों ने तो गाड़े के गाड़े फेंक दी सर। और हम भी इसी उसमें आधे से ज़्यादा ये देखो आप गाड़ी दिखा सकते हो, इसमें से हमने आधा माल फेंक दिया, कुछ ये बचा है, कुछ खोल रखे है आपके सामने है, जो आप देख सकते हो।
उम्मीद है कि आज शाम तक मंडी से कुल्लू जाने वाले मार्गों को खोला जा सकेगा। इसके लिए मंडी व कुल्लू जिला प्रशासन द्वारा इन मार्गों को खोलने के प्रयास युद्ध स्तर पर जारी हैं।